Hello everyone, welcome to commerce lectures. I am Neha. आज करेंगे हम class 12 macroeconomics एंड आज का हमारा टॉपिक है primary deficit क्या होता है। सो, देखो, आपने बुक्स में या हर जगह पढ़ा होगा कि primary deficit का मतलब है फिस्कल डेफिसिट और इंटरेस्ट पेमेंट के बीच का डिफरेंस। यानी अगर हम फिस्कल डेफिसिट में से इंटरेस्ट पेमेंट माइनस कर देंगे तो अपना primary deficit निकल आएगा। लेकिन इससे हम क्या समझे, है क्या चीज़ ये? देखो, डेफिसिट मतलब होता है कमी होना, किसी चीज़ की कमी होना। सो फिस्कल डेफिसिट में हमने क्या पढ़ा था कि गवर्नमेंट को जब क्या होता है कि गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और रेवेन्यू यानी जो इनकम होती है वो बहुत कम होती है, तो फिस्कल डेफिसिट निकल के आता है। यानी जो गवर्नमेंट एक्स्ट्रा पैसा खर्चती है वो एक्स्ट्रा पैसा कहाँ से लाएगी, बोरो करेगी कहीं से, लोन से लेगी, तो वो अपना फिस्कल डेफिसिट था, है ना। सो primary deficit अब क्या हुआ, primary deficit का मतलब हुआ, सो primary deficit का मतलब हुआ कि जो अपना फिस्कल डेफिसिट था, यानी गवर्नमेंट का जो एक्स्ट्रा पैसा खर्च हुआ था, गवर्नमेंट को जो एक्स्ट्रा पैसे की ज़रूरत थी, उसमें से हमने इंटरेस्ट पेमेंट माइनस कर दिया, यानी पिछले साल का सारा ब्याज हटा दिया, वो हम कंसीडर यहाँ नहीं कर रहे हैं। इसका क्या रीज़न है, क्यों नहीं कर रहे हैं हम माइनस? क्योंकि primary deficit में हम क्या निकालते हैं, करंट ईयर का डेफिसिट, यानी इस साल हमारा कितना पैसा एक्स्ट्रा खर्च हो रहा है इस साल, सिर्फ करंट ईयर का एक साल का पैसा अगर हम निकाल रहे हैं कि गवर्नमेंट ने एक्स्ट्रा कितना पैसा खर्च किया, कितने पैसे की ज़रूरत पड़ी गवर्नमेंट को एक्स्ट्रा, है ना, एक्स्ट्रा कितने पैसे की ज़रूरत पड़ी जो कि उसके पास नहीं थे, उसे बोरो करने पड़े, सिर्फ वो पैसा निकाल रहे हैं, इंटरेस्ट पेमेंट नहीं ले रहे हैं क्योंकि इंटरेस्ट पेमेंट पिछले साल का है। अगर हम इंटरेस्ट पेमेंट जो है लेंगे तो इसका क्या मतलब हो जाएगा, वो फिस्कल डेफिसिट बन जाएगा। फिस्कल डेफिसिट का मतलब क्या होता है कि गवर्नमेंट को एक्स्ट्रा खर्चा करने के लिए कितने पैसे की ज़रूरत है, वो फिस्कल डेफिसिट। लेकिन सिर्फ और सिर्फ इस साल में, करंट ईयर में कितना पैसा की ज़रूरत है गवर्नमेंट को एक्स्ट्रा, जो कि वो बाहर से बोरो कर सके या लोन ले सके। पिछले साल का इंटरेस्ट नहीं देखना है, ब्याज नहीं देखना है, सिर्फ इस साल का देखेंगे तो वो primary deficit. बस ये छोटा सा डिफरेंस है इन दोनों का, ठीक है। यानी primary deficit सिर्फ इस साल का हम देखेंगे कि गवर्नमेंट का, को कितने पैसे की ज़रूरत है एक्स्ट्रा, कितना पैसा बोरो करेगी, और फिस्कल में क्या देखेंगे कि चाहे कितने भी सालों से पीछे से पड़ा हो पैसा, वो सारा पैसा देखेगी कि कितने पैसे जो हैं हमें बाहर से बोरो करने हैं, कितना हम एक्स्ट्रा खर्चा कर रहे हैं। बस ये छोटा सा डिफरेंस है। सो फिस्कल डेफिसिट देखो वही चीज़ लिखी हुई है, ये क्या दिखाता है, गवर्नमेंट को कितने ज़्यादा पैसों की ज़रूरत है, कितने पैसे बोरो करने की ज़रूरत है इंटरेस्ट पेमेंट समेत। लेकिन primary deficit में क्या दिखाता है कि गवर्नमेंट को कितने पैसे बोरो करने की ज़रूरत है इंटरेस्ट पेमेंट हटाकर, यानी पिछले साल का नहीं देखना है कुछ भी, फ्रेश फ्रेश देखना है, जो भी इस साल का देखना है कि इस साल हमें कितने रुपए की ज़रूरत पड़ी। चलो इम्प्लीकेशंस पढ़ते हैं अब क्या है इसके। इम्प्लीकेशंस हैं primary deficit के, बिल्कुल सेम है फिस्कल डेफिसिट जैसे, क्योंकि दोनों का ही मतलब है कि गवर्नमेंट ने ज़्यादा पैसा खर्च कर दिया है, अब गवर्नमेंट को और पैसे बोरो करने की ज़रूरत है, ठीक है, इसलिए दोनों का ऑलमोस्ट सेम मीनिंग है, तो इम्प्लीकेशंस भी सेम होंगे, सिर्फ एक डिफरेंस है इनके बीच में कि जो primary deficit होता है उसमें इंटरेस्ट पेमेंट हम नहीं लेते हैं पास्ट लोन यानी पिछले लोन का। क्यों नहीं लेते हैं? क्योंकि इसमें हम सब कुछ करंट ईयर का निकालते हैं कि इस साल अपने को कितने पैसे की उधार उठाने की ज़रूरत है। इसी वीडियो खत्म हुआ। Thanks for watching this video, please like share and subscribe.